पंद्रह बीस दिनों के अंदर दोस्तों फिर से हमारी आधार यूसीएल जो है वो अपडेट हुई है। अब इसकी वर्जन क्या है दोस्तों, इसके साथ दोस्तों ये भी जानेंगे कि ये सॉफ्टवेयर जब अपडेट हुई अब क्या प्रॉब्लम आ रहे हैं हमारे आधार ऑपरेटरों को। साथ ही दोस्तों ये भी जानेंगे कि सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद कुछ विशेष चीज़ें अपडेट हुई हैं या फिर नहीं हुई हैं। पहले जो आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर थी दोस्तों उसकी वर्जन 3.3.4.2 स्लैश एक सौ उनतीस माइनस चार था। अब कौन सी नई वर्जन आई है दोस्तों उसे भी हम जानेंगे। इसके साथ ही दोस्तों जिनकी सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुई है उनके सॉफ्टवेयर के साथ क्या प्रॉब्लम आ रहा था और इस प्रॉब्लम को वो कैसे सॉल्व करेंगे, इसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल न्यू अपडेट online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे हम आधार यूसीएल के सॉफ्टवेयर को लॉगिन करेंगे और देखेंगे कौन सी नई वर्जन अब आ चुकी है और इसमें क्या चेंजेस हुए हैं या फिर और क्या प्रॉब्लम आ रहे थे हमारे आधार ऑपरेटरों को जब ये अपडेट हुई थी। इसके बाद इन समस्याओं को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं तो इसे भी जानने की हम कोशिश करेंगे। तो चलिए हम पहले अपनी आधार यूसीएल की सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे और इसे लॉगिन भी करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। जैसा कि दोस्तों अब जो इसकी अपडेट वर्जन आ चुकी है वो ये रहा 3.3.4.2 स्लैश एक सौ तैंतीस माइनस वन। ये नई वर्जन रही दोस्तों हमारी Aadhar UCL enrolment client की। तो चलिए इसे हम लॉगिन करेंगे और आगे की डैशबोर्ड में चलेंगे। जब यह सॉफ्टवेयर कल अपडेट हुई थी तो कुछ इसी प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा था दोस्तों, जो आप अभी देख पा रहे होंगे। Syncing operator detail with server please wait, इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही थी और लॉगिन नहीं हो पा रही थी सही से, या फिर किसी कस्टमर का हम फिंगर लेते थे तो वो फाइंड नहीं कर पा रहा था, तो कुछ इस प्रकार का ही प्रॉब्लम आ रहा था। आगे की डैशबोर्ड में हम जाने के बाद और भी कुछ जानने की कोशिश करेंगे कि जब यह सॉफ्टवेयर अपडेट हो गई है इसके बाद क्या कुछ ऑपरेटरों को प्रॉब्लम आ रहे हैं। जैसा कि दोस्तों जब हम इसे लॉगिन कर लेते हैं तो इसकी डैशबोर्ड में जब आएंगे फ्रेंड तो कुछ विशेष अपडेट आपको नज़र नहीं आएगी। बस हुआ क्या है कि जो इसकी सॉफ्टवेयर थी वो सिर्फ अपडेट हुई है। बाकी दोस्तों जब ये अपडेट हुई थी कल, उसके बाद कुछ ऑपरेटरों को प्रॉब्लम आ रहा था, वो किस प्रकार का प्रॉब्लम है दोस्तों और इसे उन्होंने कैसे सॉल्व किया तो इसे भी हम आगे जानेंगे। ये रहा दोस्तों पहला प्रॉब्लम जो सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद आ रही थी हमारे ऑपरेटरों को। Operator sync fail due to network error, please try again. Online client, कुछ इस प्रकार की एरर आ रही थी और भी कुछ एरर कल आ रहे थे। काफ़ी सीएससी के ऑपरेटर कल परेशान होंगे लेकिन लॉगिन शायद नहीं कर पाए होंगे या फिर शाम को किए होंगे, पता नहीं। लेकिन कल जब से ये अपडेट हुई थी उसके बाद ये प्रॉब्लम आ रही थी। उसके बाद आज क्या प्रॉब्लम आ रहा था कुछ ऑपरेटर को, उन्होंने कैसे इसे सॉल्व किया।
कुछ ऑपरेटरों के साथ इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही थी, उनकी सॉफ्टवेयर ओपन नहीं हो पा रही थी। कुछ इस प्रकार की एरर उन्हें शो कर रहा था friend. Application version is not available और is invalid, please reinstall the application. इस प्रकार के कुछ एरर आ रहे थे हमारे ऑपरेटरों को, फिर उन्होंने कैसे सॉल्व किया। अगर आप पीसी को रीस्टार्ट कर देते हैं और इस प्रकार की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, वरना फ्रेंड आपको किसी प्रकार की छेड़छाड़ करने की आवश्यकता नहीं है। अगर इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको करना क्या है फ्रेंड, माई पीसी को ओपन करेंगे और चेक कर लेंगे आप आपकी सॉफ्टवेयर अपडेट हुई है या फिर ओल्ड वर्जन वाली ही सॉफ्टवेयर है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सी ड्राइव को ओपन करेंगे। जब हम दोस्तों सी ड्राइव को ओपन करेंगे, यहाँ पे एक फोल्डर आप देख पाएंगे, U I D authority of India. इस फोल्डर को भी हमें ओपन करना है। जब हम इस फोल्डर को ओपन करेंगे, फिर से आप एक फोल्डर देख पाएंगे, Aadhar Enrolment Client। फिर से दोस्तों आपको इस फोल्डर को भी ओपन कर लेना है। इस फोल्डर के अंदर काफ़ी फोल्डर आप देख पा रहे होंगे, लेकिन दोस्तों आपको करना क्या है, सीड के फोल्डर को ओपन करना है। इसी फोल्डर के अंदर आपको अपडेट वर्जन की जो भी आपकी Aadhar UCL की सॉफ्टवेयर होगी उसकी वर्जन आपको यहाँ पता चल जाएगा फ्रेंड। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे, client O T A three point three point four point two एक सौ तैंतीस माइनस वन, ये अपडेट वर्जन रहा जिसे हमने Aadhar UCL open करके भी दिखाया था। ये अपडेट वर्जन रही दोस्तों, इसे ही आपको एक बार चेक करना है, ये ओल्ड वर्जन है या फिर न्यू वर्जन में कन्वर्ट हो चुकी है। अगर दोस्तों नहीं हुई तो फिर क्या करेंगे आप, एक बार सर्विस में जाने के बाद इस प्रकार से दोस्तों सर्विस फाइंड करना है और चले आएंगे। सर्विस में आने के बाद दोस्तों काफ़ी ऑप्शन देख पा रहे होंगे। पहली ऑप्शन है दोस्तों आधार कैमरा वेंडर का, दूसरा है आधार मल्टी प्लेटफॉर्म का, इसके साथ ही दोस्तों तीसरी ऑप्शन है Aadhaar O T A update client. इसे आपको बस एक दो बार रीस्टार्ट कर देना है। अगर आपकी सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाती है तो ठीक है, वरना आगे आपको फ्रेंड किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं करना है अपने Aadhar UCL के सॉफ्टवेयर के साथ। अब आपको आगे क्या करना है फ्रेंड, आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर सर से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर स्टेट टीम के टेक्निकल हेड से कांटेक्ट कर सकते हैं जो Aadhar UCL को देख रहे हों। आपके स्टेट में जो भी हेड हों उनसे आप कांटेक्ट करके इस प्रकार की प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको किसी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं करनी है। इसके साथ ही दोस्तों जो भी अपडेट आएगी Aadhar UCL से रिलेटेड, वो सारे वीडियो आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएगा। और कैसे अपडेट करना है अगर इस प्रकार की प्रोसेस आती है तो वो भी सारी प्रोसेस आपको दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएगी। अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल न्यू अपडेट online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.